हेलो एवरीवन, आज की इस क्लास में UP PGT से जुड़े हुए प्रैक्टिस सेट से जुड़े हुए जो प्रश्न हैं वो कराए जाएंगे। एंड प्रैक्टिस सेट से जुड़े हुए जितने भी क्लासेस हो चुकी हैं उनका फोल्डर बना दिया गया है, जो कि आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। सारी क्लासेस आपको उस फोल्डर में प्रैक्टिस सेट से जुड़े हुए मिल जाएंगे। क्लासेस स्टार्ट हुई इससे पहले आप सभी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। एक इन्फॉर्मेशन है आप सभी के लिए, समाजशास्त्र से संबंधित सभी परीक्षाओं के लिए यहाँ पर आपको प्रैक्टिस सेट और जो समाजशास्त्र के नोट्स हैं ये आपको प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। प्रैक्टिस सेट में यहाँ पर देखिए प्रश्नों की जो संख्या है एक हज़ार से ज़्यादा है और इसका जो प्राइस है वन नाइन्टी नाइन है। एक सौ निन्यानबे रुपये में एक हज़ार से ज़्यादा आपको एम सी क्यूज़ यहाँ पर मिल रहे हैं। इसके अलावा तीन सौ से ज़्यादा जो यहाँ पर प्रश्न है, इन प्रश्नों में महत्वपूर्ण समाजशास्त्रियों से संबंधित प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे और इसमें भारतीय समाजशास्त्र से संबंधित प्रश्न भी आपको इसमें मिल जाएंगे। और उन सभी के द्वारा जो उनके सिद्धांत, अवधारणाएं और जो महत्वपूर्ण पुस्तकें दी गई हैं वे भी आपको प्रश्नों के अलावा पीडीएफ में अलग से देखने को मिलेंगी। और उसका जो प्राइस है वन ट्वेंटी है, एक सौ बीस रुपये है। बात की जाए समाजशास्त्र के नोट्स की, तो ये सभी परीक्षाओं के लिए उपयोगी है। चूँकि सिलेबस एक जैसा होता है, थोड़ा बहुत अंतर होता है, तो उन सभी एग्जाम्स के लिए आप इन नोट्स को ले सकते हैं। इसका जो प्राइस है थ्री नाइन्टी नाइन है। अभी आगे आप देखेंगे कि इन नोट्स में कौन-कौन से टॉपिक्स शामिल हैं। कोई भी जानकारी किसी भी तरह की आप चाहते हैं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप मैसेज करके पूछ सकते हैं। यहाँ पर पेमेंट प्रोसेस दिया गया है, ये यूपीआई आईडी है, इस पर पेमेंट करना है और उसका स्क्रीनशॉट दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर देना है, जिससे आपको पीडीएफ प्रोवाइड कराई जाएगी। ध्यान रखिएगा ये सभी आपको पीडीएफ फॉर्मेट में दिया जा रहा है। अब यहाँ पर देखिए सारे जो टॉपिक्स आपको नोट्स में दिए जा रहे हैं वे यहाँ पर सारे लिखे गए हैं, आप आराम से देख सकते हैं, ठीक है। और इसके अलावा एक अभी जल्द ही नोट्स समाजशास्त्र से संबंधित तैयार किए गए हैं। ये एग्जाम के टाइम में रिवीजन टाइम के लिए बेस्ट है, ठीक है। चूँकि ये वन लाइनर में दिए गए हैं, इसमें आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा। समाजशास्त्र के जो महत्वपूर्ण कथन है, समाजशास्त्रियों द्वारा उनका जो फील्ड वर्क किया गया है, जनजातियों के उनके जो युवा गृह हैं, संविधान के प्रमुख अनुच्छेद और प्रमुख अनुसूचियां कौन-कौन सी हुए हैं जिनसे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, प्रमुख जो अधिनियम हैं वे आपको इसमें मिल जाएंगे, महिलाओं के उनके कल्याण के लिए जो काम किए गए हैं वे आपको इसमें मिलेंगे, महत्वपूर्ण अवधारणाएं और महत्वपूर्ण पुस्तकें आपको इस पीडीएफ में मिल जाएगी। इसका जो प्राइस है दो सौ उनचास रुपये है। बहुत सारे बच्चे ले चुके हैं, आप अगर लेना चाहें तो आप आ, मैसेज करके पूछ सकते हैं, ठीक है। तीस प्रश्न यहाँ पर देखिए करा दिए गए थे। आ, बहुत सारी क्लासेस हो चुकी हैं प्रैक्टिस सेट को लेकर के उसका फोल्डर आपको मिल जाएगा। देखिए यहाँ तक हो गया था, चलिए अब यहाँ से शुरू करना है। प्रश्न है, रॉबर्ट रेडफील्ड ने कृषक समाज को किस श्रेणी के अंतर्गत रखा? अवशिष्ट श्रेणी, विशिष्ट श्रेणी, अति विशिष्ट श्रेणी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो रॉबर्ट रेडफील्ड ने कृषक समाज को किस श्रेणी के अंतर्गत रखा था?
आपको कई बार बताया जा चुका है, कृषक समाज पर पूरी एक क्लास भी ली जा चुकी है। कृषक समाज की जो अवधारणा है वो रॉबर्ट रेडफील्ड द्वारा दी गई थी और इन्होंने कृषक समाज के को क्या किस तरीके से परिभाषित किया था या कि, आ, क्या कहा था ये भी आपको बताया गया है। सही क्या होगा? सही क्या होगा? इनके कॉन्सेप्ट्स जो रॉबर्ट रेडफील्ड के हैं एग्जाम्स में काफ़ी बार पूछे जाते हैं, जैसे कि उसमें लोक संस्कृति, लोक समाज की अवधारणा है, लघु समुदाय की अवधारणा है, और यहाँ पर क्या होगा? अवशिष्ट श्रेणी, ठीक है, अवशिष्ट श्रेणी होगा, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा, ठीक है। लघु समुदाय, लघु परंपरा, दीर्घ परंपरा, लोक समाज, लोक संस्कृति, ये सभी अवधारणाएं रॉबर्ट रेडफील्ड द्वारा दी गई हैं। ऑप्शन ए यहाँ पर सही होगा। प्रश्न है, निम्न कथनों पर विचार करना है, ऑस्कर लेविस से संबंधित कौन सा सही है ये बताना है। आइए देखते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा है, इन्होंने जजमानीय व्यवस्था का अध्ययन किया है, इन्होंने जजमानी व्यवस्था को प्रकार्यात्मक माना, इन्होंने रामपुर गांव का अध्ययन किया। तो ऑस्कर लेविस से संबंधित क्या सही है? इन्होंने जजमानी व्यवस्था पर अध्ययन किया था, इनका अध्ययन कहाँ पर था? रामपुर गांव पर अध्ययन था। जजमानी व्यवस्था को प्रकार्यात्मक नहीं माना था, इन्होंने शोषणात्मक संस्था माना था, ठीक है, शोषणात्मक संस्था माना था जजमानी व्यवस्था को, ये याद रखिएगा। प्रकार्यात्मक संस्था किसने माना था? वाइजर ने माना था। इस तरीके से भी पूछा जाता है, ठीक है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, किसका कहना है कि संरचना ही क्रिया को निर्धारित करती है? Anthony Giddens, F Jameson, Frazer, G H Mead है। संरचना ही क्रिया को निर्धारित करती है, किसका कहना है? Anthony Giddens, F Jameson, Frazer, G H Mead यहाँ पर ऑप्शंस हैं। सही क्या होगा? संरचना ही क्रिया को निर्धारित करती है, यहाँ पर राइट क्या होगा? सही यहाँ पर क्या होगा? एंथोनी गिडेंस होगा। एंथोनी गिडेंस ऑप्शन ए यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न है, किसने परिभाषित किया है कि प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष लाभ प्राप्ति हेतु जानबूझकर निश्चित कर्तव्यों का पालन न करना ही भ्रष्टाचार है? Robert C Brooks, Elliott and Merrill, Fairchild, Neil J Smelser यहाँ पर विकल्प हैं। प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष लाभ प्राप्ति हेतु जानबूझकर निश्चित कर्तव्यों का पालन न करना ही भ्रष्टाचार है। तो यहाँ पर सही क्या होगा? इलियट एंड मेरिल होगा। Elliott and Merrill option B यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अब यहाँ पर मिलान करिए, सही बताइए, सर्वहारा की बात किसने की थी?
कार्ल मार्क्स के द्वारा बात की गई थी। पूंजीवाद की विचारधारा मैक्स वेबर हो जाएगा। श्रम का विभाजन सिद्धांत दुर्खीम का है। जजमानी व्यवस्था आदान प्रदान की व्यवस्था है किसका है? विलियम वाइजर का है। तो यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? विकल्प बी सही हो जाएगा, ठीक है, विकल्प बी यहाँ पर सही होगा। प्रश्न है, किसने पूर्वानुमान लगाया था कि संघर्ष कुछ सकारात्मक भूमिका निभा सकता है क्योंकि यह दिए गए समूह को सामाजिक सुदृढ़ता में वृद्धि करता है? विकल्प में जॉर्ज सिमेल है, कोजर है, डेहरेनड्रॉफ है या फिर इनमें से कोई नहीं। किसका कहना था कि संघर्ष कुछ सकारात्मक भूमिका निभा सकता है क्योंकि यह दिए गए समूह को सामाजिक सुदृढ़ता में वृद्धि करता है? सही यहाँ पर लुइस कोजर हो जाएगा, ऑप्शन बी यहाँ पर होगा। संघर्ष का प्रकार्यात्मक सिद्धांत कोजर का रहा है और कोजर जॉर्ज सिमेल से प्रभावित है। कोजर की संघर्ष से संबंधित कौन सी पुस्तक है, ठीक है, किस पुस्तक में कोजर ने संघर्ष का सिद्धांत दिया था, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। डेहरेनड्रॉफ की जो कॉन्फ्लिक्ट संघर्ष सिद्धांत से संबंधित पुस्तक है जो कि परीक्षा में पूछी जाती है, उस पुस्तक का नाम क्या है? Conflict, class conflict in industrial society. इस, इस तरीके से इनकी पुस्तक है डेहरेनड्रॉफ की जो कि एग्जाम्स में पूछी जाती है, इसे आप याद रखिएगा। Class and class conflict in industrial society, ठीक है, ये इनकी डेहरेनड्रॉफ की बुक का नाम है। कोजर की बुक का नाम क्या है ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, किसने कहा है कि सामाजिक नियंत्रण समाजीकरण की प्रक्रिया का ही विस्तार है? ग्रीन, गिटलब, फिचर, कूले यहाँ पर है। अच्छा, अभी तक जितने भी टॉपिक्स कंप्लीट कराए गए हैं उन सभी का फोल्डर आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, वहां से आप उन टॉपिक से जुड़ी क्लासेस देख सकते हैं। सोशल कंट्रोल, सोशलाइजेशन, समाजीकरण, ये सभी कंप्लीट कराया जा चुका है। सामाजिक नियंत्रण समाजीकरण की प्रक्रिया का ही विस्तार है, किसका कहना है? सही यहाँ पर क्या होगा? सही यहाँ पर फिचर होगा, ठीक है, फिचर होगा, ऑप्शन सी यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। प्रश्न है, किसने कहा है कि परिस्थिति एवं भूमिका संदर्भ समूह व्यवहार का संरचनात्मक परिप्रेक्ष्य प्रदान करते हैं? Talcott Parsons, James Silverberg, R K Merton, M F M F Nimkoff यहाँ पर है। तो परिस्थिति एवं भूमिका संदर्भ समूह व्यवहार का संरचनात्मक परिप्रेक्ष्य प्रदान करते हैं या किसका कहना है? सही क्या होगा? सही यहाँ पर क्या होगा? R K Merton, Robert King Merton है, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। किसके विचारानुसार समूह आकार, एकरूपता और भौतिक पृथक्करण समूह व्यवहार को प्रभावित करते हैं? Peter M Block, Kingsley Davis, Merton, Sumner यहाँ पर विकल्प हैं। समूह आकार, एकरूपता और भौतिक पृथक्करण समूह व्यवहार को प्रभावित करते हैं या किसका कहना है? सही क्या होगा?
सही यहाँ पर किंग्सले डेविस होगा, ठीक है, किंग्सले डेविस होगा। ऑप्शन बी यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न है, वह पद क्या है जिसकी रचना हिलर ने प्रस्तुति के लिए की थी जो अन्य की अपेक्षा अधिक महत्वपूर्ण मानी जाती है? मूल प्रस्तुति, उत्कृष्ट प्रस्तुति, मूल्य प्रस्तुति या फिर ध्रुवीय प्रस्तुति? वह पद क्या है जिसकी रचना हिलर ने प्रस्तुति के लिए की थी जो अन्य की अपेक्षा अधिक महत्वपूर्ण? देखिए, व्यक्ति की आ, कुछ प्रस्तुति व्यक्ति जन्म से प्राप्त करता है और कुछ प्रस्तुति को व्यक्ति अपनी योग्यता के अनुसार प्राप्त करता है। उन सभी प्रस्तुतियों को मिला दिया जाए तो एक ऐसी प्रस्तुति होती है जिसके माध्यम से वह समाज में जाना जाता है। उस प्रस्तुति को ही जो हिलर है उन्होंने क्या कहा था? मूल प्रस्तुति कहा था या मुख्य प्रस्तुति कहा था। तो यहाँ पर क्या होगा? ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। स्टेटस एंड रोल इस टॉपिक को भी कंप्लीट कराया जा चुका है। अब यहाँ पर प्रश्न देखिए, एक निश्चित सामाजिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए निर्मित भूमिकाओं एवं प्रस्तुतियों के एक पुंज के रूप में संस्था को किसने परिभाषित किया? MacIver, Kingsley Davis, Sumner, AG Frank यहाँ पर विकल्प दिए गए हैं। निश्चित सामाजिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए निर्मित भूमिकाओं एवं प्रस्तुतियों के एक पुंज के रूप में संस्था को किसने परिभाषित किया है? सही यहाँ पर क्या होगा? सही यहाँ पर किंग्सले डेविस होगा। ऑप्शन बी यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न है, यह मान्यता है कि प्रत्येक संस्कृति का मूल्यांकन उसकी अपनी शर्तों शर्तों पर होना चाहिए या किसका प्रतिलोम है? संस्कृति ग्रहण का, नृजाति केंद्रवाद का, प्रभुत्व का या फिर अल्पसंख्यकवाद का? प्रत्येक संस्कृति का मूल्यांकन उसकी अपनी शर्तों पर होना चाहिए। किसके प्रतिलोम है, किसके विपरीत है? नृजाति केंद्रवाद के, ठीक है, बी यहाँ पर सही होगा। और नृजाति केंद्रवाद का जो कॉन्सेप्ट है वो किसका है, किसके द्वारा दिया गया है? समनर के द्वारा दिया गया है। प्रश्न है पुस्तक से संबंधित, concept of ritual in modern sociological theory किसकी है? एसपी नागेंद्र है, एससी दुबे है, फ्रेजर है, मैक्स वेबर है। यहाँ पर बताइए ये किसकी पुस्तक है? ये concept of ritual in modern sociological theory, यहाँ पर सही होगा एसपी नागेंद्र, ठीक है, ऑप्शन बी, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है मॉर्गन के अनुसार निम्न में से कौन सा परिवार के उद्विकास का सही क्रम है? मॉर्गन ने परिवार के उद्विकास के पांच अवस्थाओं की बात की थी, ये आपको बताया गया है, और सही क्रम में लगना लगाने के लिए इस तरीके से भी आता है, आपको कई बार बताया गया है। फैमिली वाला जब टॉपिक कंप्लीट कराया उसमें भी पूरा एक्सप्लेन किया गया था। क्या होगा, पहले किस कौन सा परिवार आता है? पहले आता है समरक्त परिवार, फिर उसके बाद समूह विवाही परिवार, फिर युगल परिवार, पितृसत्तात्मक परिवार और आखिरी में एक विवाही परिवार की बात मॉर्गन करते हैं। यहाँ पर क्या होगा? सी सही होगा।
प्रश्न है, भारतीय परंपराओं का सिक्स फोल्ड छह आयामी वर्गीकरण किसका, किसके द्वारा दिया गया है? Radha Kamal Mukherjee, Yogendra Singh, IP Desai, SC Dubey यहाँ पर ऑप्शंस हैं। भारतीय परंपराओं का सिक्स फोल्ड छह आयामी वर्गीकरण इनमें से किसका है? सही यहाँ पर क्या होगा? सही यहाँ पर एस सी दुबे होगा, श्यामाचरण दुबे होगा। बहुल परंपरा का जो कॉन्सेप्ट है इस तरीके से भी आता है। बहुल परंपरा की अवधारणा किसके द्वारा दी गई थी? रॉबर्ट रेडफील्ड ने दो परंपराओं की बात की थी, लघु परंपरा एवं दीर्घ परंपरा। उनके इस अवधारणा की आलोचना कर की थी एस सी दुबे ने कि मात्र समाज में दो ही परंपरा नहीं होती हैं, बल्कि उन्होंने जो छह परंपराएं या जिसे कहते हैं हम बहुल परंपरा, ये अवधारणा दी थी। ठीक है, कौन कौन सी परंपराएं हैं ये भी आपको बताया गया है, आगे आप प्रश्नों में देखेंगे। अब यहाँ पर देखिए, विभाजित समाज की अवधारणा से संबंधित कौन है? Daniel Bell, Foster, Kroeber, Andre Gorz यहाँ पर ऑप्शंस हैं। तो विभाजित समाज की जो अवधारणा है वह किसके द्वारा दी गई है? सही क्या होगा? विभाजित समाज की अवधारणा किसके द्वारा दी गई है? आंद्रे गोर्ज के द्वारा दी गई है। यहाँ पर विकल्प डी होगा सही, ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, किसने कहा है कि सत्य की खोज करो भले ही वह स्वर्ग में हो या नर्क में? Durkheim, Spencer, Pareto, C Wright Mills यहाँ पर ऑप्शंस है। किसके द्वारा कहा गया है सत्य की खोज करो भले ही वह स्वर्ग में हो या फिर नर्क में? क्या होगा सही यहाँ पर? क्या होगा सही यहाँ पर? पैरेटो होगा, ठीक है, पैरेटो होगा, ऑप्शन सी यहाँ पर सही होगा। माइंड एंड सोसाइटी इनकी पुस्तक है पैरेटो की। माइंड सेल्फ एंड सोसाइटी किसकी है? जॉर्ज हर्बर्ट मीड की है। दोनों ही अलग अलग हैं, याद रखिएगा। पैरेटो की बुक का नाम क्या है? माइंड एंड सोसाइटी पूछी जाती है। जॉर्ज हर्बर्ट मीड की भी बुक पूछी जाती है। पैरेटो ने सामाजिक परिवर्तन से संबंधित अभिजात वर्ग का परिभ्रमण का सिद्धांत दिया था। इसके अलावा इन्होंने क्रिया के दो प्रकार बताए थे, तार्किक क्रिया और अतार्किक क्रिया। इस तरीके का ये जो प्रश्न है एमपी ASSISTANT PROFESSOR का जो एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। प्रश्न है, परिवार वह कारखाना है जहां व्यक्तित्व का उत्पादन होता है, यह किससे संबंधित है? Parsons, MacIver and Page, M S Gorey, Irawati Karve. तो परिवार एक ऐसा कारखाना है जहां व्यक्तित्व का उत्पादन होता है, यह किसके द्वारा कहा गया है? सही क्या होगा? सही यहाँ पर हो जाएगा पार्सन्स। टॉलकेट पार्सन्स ने ये बात कही थी कि परिवार कारखाना है जहाँ पर व्यक्तित्व का उत्पादन होता है। पार्सन्स यहाँ पर सही है। पृथक नाभिकीय परिवार, ठीक है, पार्सन्स ने पृथक नाभिकीय परिवार की अवधारणा भी दी थी। ये इनका अमेरिकी परिवार पर अध्ययन रहा था, फिर उन्होंने पृथक नाभिकीय परिवार की अवधारणा दी थी।
प्रश्न है, धर्म क्रिया का एक तरीका है तथा साथ ही विश्वासों की एक व्यवस्था है एवं समाजशास्त्रीय घटना के साथ साथ व्यक्तिगत अनुभव भी है। किससे संबंधित है? टाइलर, जॉनसन, मेलानोवस्की, दुर्खीम यहाँ पर ऑप्शंस है। धर्म क्रिया का एक तरीका है तथा साथ ही विश्वासों की एक व्यवस्था भी है और समाजशास्त्रीय घटना के साथ साथ यह व्यक्तिगत अनुभव भी है। सही यहाँ पर मेलानोवस्की होगा। ठीक है, मेलानोवस्की होगा, ऑप्शन सी यहाँ पर सही होगा। दुर्खीम की दुर्खीम का धर्म की उत्पत्ति का सामाजिक सिद्धांत रहा है। ठीक है, दुर्खीम ने धर्म की उत्पत्ति का सामाजिक सिद्धांत रहा है और दुर्खीम ने धर्म का प्रारंभिक स्वरूप किसे बताया था? टोटेमवाद को बताया था। <laughs> ठीक है, टोटेमवाद की अवधारणा किसकी हो जाएगी? दुर्खीम की हो जाएगी। आगे देखते हैं, प्रश्न है या कथन है कि भारतीय संस्कृति पश्चिमी संस्कृति से उच्च है या उदाहरण है सांस्कृतिक सापेक्षता का, नृजाति केंद्रवाद का, पुनः समाजीकरण का या फिर इनमें से कोई नहीं। भारतीय संस्कृति पश्चिमी संस्कृति से उच्च है, ये किसके अंतर्गत आएगा? नृजाति केंद्रवाद के। ठीक है, अवधारणा किसकी है? समनर की है। ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पर सही होगा। प्रश्न है इनमें से कौन समाजीकरण की विशेषता है? विकल्प यहाँ पर है, यह जीवन प्रयत्न चलती है, यह गतिशील अवधारणा है, यह अपने समाज यह अपने समाज के मूल्यों, मानदंडों, आदर्शों आदि को आंतरिकृत करने की प्रक्रिया है या फिर उपयुक्त सभी सही हैं। तो समाजीकरण की विशेषता बतानी है कौन सी सही है। जीवन प्रयत्न चलती है, गतिशील है, समाज जिसमें जिस जो व्यक्ति है या बच्चा है जिस समाज में रहता है उस समाज के मूल्यों, मानदंडों, आदर्शों को आत्मसात करने की प्रक्रिया है, ये सभी सही हो जाएंगे। ठीक है, समाजीकरण क्या है? एक सीखने की प्रक्रिया है। चलिए आगे देखते हैं प्रश्न। कूले के अनुसार प्राथमिक समूह नहीं है, परिवार, दबाव समूह, मित्र मंडली, पड़ोस। अब प्राथमिक समूह की जो अवधारणा थी वो कूले द्वारा दी गई थी। किस पुस्तक में दी गई थी? पुस्तक का नाम क्या है? सोशल ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, सोशल ऑर्गेनाइजेशन ये इनकी बुक है। ये कब आती है? 1909 में आती है, जिसमें उन्होंने प्राथमिक समूह की अवधारणा दी थी। तीन प्राथमिक समूह के उदाहरण भी बताए थे, परिवार बताया था, मित्र मंडली और पड़ोस को बताया था। ठीक है, ये तीन बताए थे। यहाँ पर कौन सा नहीं है ये पूछा जा रहा है, तो कौन सा नहीं हो जाएगा यहाँ पर? दबाव, प्रेशर ग्रुप नहीं होगा, इसकी बात इन्होंने नहीं की थी, तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही होगा। प्रश्न है सामाजिक वर्ग, परिस्थिति समूह, आयु एवं लिंग समूह उदाहरण है, द्वितीयक समूह के, संदर्भ समूह के, प्राथमिक समूह के या फिर अर्ध समूह के। तो यहाँ पर क्या होगा? क्वाइसी ग्रुप का होगा। ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। जिन्सबर्ग एंड बोटोमोर का ये कॉन्सेप्ट है, जिन्सबर्ग और बोटोमोर दोनों के द्वारा ही अवधारणा दी गई थी, इसे याद रखेंगे आप। ठीक है, ऐसे समूह में क्या होता है? जागरूकता का अभाव होता है, निश्चित संगठन का अभाव होता है, लोग एक दूसरे को नहीं जानते कि वे एक ही ग्रुप के मेंबर है, जैसे कि बस स्टैंड पे बस का वेट करते हुए लोग। ठीक है, तो ये एग्जाम्पल है। चलिए आगे देख लेते हैं। संपत्ति के चार प्रकार जो बोर्दियो के द्वारा निम्न बोर्दियो के द्वारा दिए गए निम्न में से कौन सा है ये बताना है। ठीक है, बोर्दियो ने, पीटर बोर्दियो ने संपत्ति या पूंजी के चार प्रकार बताए थे, इनमें से कौन सा है जिसकी बात बोर्दियो द्वारा की गई है? आइए देखते हैं। आर्थिक संपत्ति, सामाजिक संपत्ति, सांस्कृतिक संपत्ति या फिर इनमें से सभी। तो संपत्ति या पूंजी के जो चार प्रकार बताए थे बोर्दियो में, इनमें से ये सभी हो जाएंगे। ठीक है, चौथा क्या हो जाएगा? प्रतीकात्मक संपत्ति या पूंजी हो जाएगा। ठीक है, प्रतीकात्मक संपत्ति या पूंजी। ठीक है, चौथा ये है, ये आप याद करेंगे। ठीक है, चारों पूछे जाते हैं, तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही होगा। प्रश्न है निम्न में से कौन सा सामाजिक विघटन का लक्षण है? देखिए विकल्प है यहाँ पर समाज में अपराध, संघर्ष, नशाखोरी आदि की बढ़ती प्रवृत्ति, जनसंख्या वृद्धि की प्रवृत्ति, एक समाज में अनेक संस्कृतियों का आत्मसात होना या फिर इनमें से कोई नहीं। सामाजिक विघटन, सोशल डिसऑर्गेनाइजेशन का लक्षण पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन ए होगा, समाज में अपराध, संघर्ष, नशाखोरी आदि की बढ़ती प्रवृत्ति। ऑप्शन ए यहाँ पर सही होगा। प्रश्न है किसने संस्कृति के अधिक जटिल और विकसित रूप को सभ्यता कहा? Gillen and Gillen, Cooley, Kroeber, Tyler यहाँ पर विकल्प हैं। संस्कृति के अधिक जटिल और विकसित रूप को सभ्यता किसके द्वारा कहा गया है? गिलेन एंड गिलेन के द्वारा। ठीक है, कल्चरल Sociology, सांस्कृतिक समाजशास्त्र किसकी पुस्तक है? गिलेन एंड गिलेन की है। ये बुक भी परीक्षा में पूछी जाती है, तो ऑप्शन ए होगा यहाँ पर सही। प्रश्न है सामाजिक प्रतिमान कार्य प्रणालियों की प्रमाणित विधियां हैं, कार्य संपन्न करने का एक तरीका है जो हमारे समाज द्वारा स्वीकृत है। MacIver and Page, Merton, Linton, Robert Bierstedt यहाँ पर ऑप्शंस है। क्या हो जाएगा? सामाजिक प्रतिमान कार्य प्रणालियों की प्रमाणित विधियां हैं, कार्यों को संपन्न करने का एक तरीका है जो कि हमारे समाज द्वारा स्वीकृत है। क्या हो जाएगा यहाँ पर? रॉबर्ट बियरस्टेट हो जाएगा। ठीक है, रॉबर्ट बियरस्टेट हो जाएगा। इनकी पुस्तक का नाम क्या है? The social order. The social order ये इनकी बुक है जो कि 1970 में आती है। ये बुक भी परीक्षा में पूछी जाती है। ठीक है, बियरस्टेट डी यहाँ पर सही है। प्रश्न है किसने नातेदारी शब्दावलियों का व्यवस्थित अध्ययन किया? व्यवस्थित अध्ययन पूछा जा रहा है। देखिए ऑप्शंस है Radcliffe Brown, Levi Strauss, Louis Morgan, Nadel. क्या होगा यहाँ पर? नातेदारी शब्दावलियों का व्यवस्थित अध्ययन किसका है? मॉर्गन का है, तो यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा। वर्गीकृत नातेदारी वाला और विवरणात्मक नातेदारी, ये दो शब्दावलियों का प्रयोग मॉर्गन द्वारा किया गया था। ठीक है, सी यहाँ पर सही हो जाएगा। अब देखिए प्रश्न है विसमानता सांस्कृतिक लक्ष्यों और उन्हें प्राप्त करने के संस्थागत साधनों के बीच अंतराल का परिणाम है, इससे संबंधित कौन है? दुर्खीम, मर्टन है, पार्सन्स है, सोरोकिन है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? मर्टन हो जाएगा, बी यहाँ पर सही हो जाएगा। प्रश्न है भारतीय जजमानी व्यवस्था का अध्ययन करने वाले प्रमुख कौन है? ऑस्कर लेविस, राधा कमल मुखर्जी, रविन्द्रनाथ या फिर न्यूमेयर। तो भारतीय जजमानी व्यवस्था का जो अध्ययन है प्रमुख कौन है? अब देखिए यहाँ पर वाइजर तो है नहीं, ऑस्कर लेविस द्वारा भी किया गया था, ठीक है। ऑस्कर लेविस ने जजमानी व्यवस्था को शोषणात्मक संस्था बताया था, जिसमें कहा था इन्होंने कि जो उच्च जातियां होती हैं वे निम्न जातियों का शोषण करती हैं, और जजमानी व्यवस्था की जो अवधारणा है या जजमानी व्यवस्था का सबसे पहले जो अध्ययन की किसके द्वारा किया गया था, ये सबसे पहले जजमानी व्यवस्था की अवधारणा का प्रयोग किया किसने किया था, तो इस तरीके से पूछा जाता है, तब वहां पर विलियम वाइजर हो जाएंगे। इनकी कौन सी पुस्तक है? द हिंदू जजमानी सिस्टम है, ये बुक भी पूछी जाती है, द हिंदू जजमानी सिस्टम, ठीक है, द हिंदू जजमानी सिस्टम ये आती है 1936 में। कहाँ पर अध्ययन है इनका? वाइजर का करीमपुर पर, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, ये सभी प्रश्न इस तरीके से पूछे जाते हैं जो भी आपको बताया गया है। अब यहाँ पर प्रश्न है, राजस्थान के गांव राणावतों की सादरणी का अध्ययन किस समाजशास्त्री ने किया? B R Chauhan, Robert Redfield, K L Sharma, Charles Cooley. Rajasthan के गांव राणावतों की सादरणी का अध्ययन इनमें से किसका रहा है? किसका रहा है? ब्रजराज चौहान का। ऑप्शन ए यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट है। प्रश्न है किस किसने अंतःविवाह को रूढ़िवादी एवं बहिर्विवाह को प्रगतिवादी बताया? विकल्प में यहाँ पर है Kingsley Davis, Sumner and Keller, P V Young, Tyler. Kingsley Davis, Sumner and Keller, P V Young, Tyler यहाँ पर हैं। अंतःविवाह को रूढ़िवादी और बहिर्विवाह को प्रगतिवादी किसने कहा? समनर एंड केलर ने। बी यहाँ पर सही हो जाएगा। प्रश्न है, जीवन के प्रति प्रकृति की कठोरता और संघर्ष में स्त्रियों को पुरुष की तुलना में कमजोर माना गया है, इस अवस्था में बालिका वध के फलस्वरूप बहुपति विवाह का प्रचलन हुआ है, या किसने कहा? गुडे, मैकेवर, बैकोफेन, जॉनसन यहाँ पर है। जीवन के प्रति प्रकृति की कठोरता और संघर्ष में स्त्रियों को पुरुष की तुलना में कमजोर माना गया है, इस अवस्था में बालिका वध के फलस्वरूप बहुपति विवाह का प्रचलन हुआ है, या किसका कहना है? सही यहाँ पर बैकोफेन होगा, ठीक है, बैकोफेन होगा, ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा। प्रश्न है निम्न में से कौन सा सही है? आइए देखते हैं। जाति बंद संरचना है जबकि वर्ग खुली संरचना है। जाति में अंतःविवाह का नियम कठोर होता है जबकि वर्ग में बहिर्विवाह संभव है। जाति में व्यवसाय अनुवांशिक होते हैं जबकि वर्ग में ऐच्छिक व्यवसाय की व्यवस्था होती है। उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ये सभी सही हो जाएंगे। प्रश्न है, आखिरी प्रश्न है, घोटुल युवा गृह किस जनजाति में पाया जाता है? गोंड जनजाति, मुंडा जनजाति, ओराव जनजाति या फिर इनमें से सभी में? घोटुल युवा गृह किसमें पाया जाता है? घोटुल युवा गृह गोंड जनजाति में पाया जाता है। ऑप्शन ए यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। तो आज की इस क्लास में बस इतना ही। आई होप ये आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा।